CM बनते ही आतिशी को लगा पहला बड़ा झटका। आतिशी की मनमानी पर एलजी का पहला बाउंसर। एलजी वीके सक्सेना ने क्यों लौटाई आतिशी की फ़ाइल? Delhi के मुख्यमंत्री आतिशी ने जैसे ही कार्यभार संभाला और पहला आदेश जारी किया, वैसे ही उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने बाउंसर फेंक दिया। जी हां, आतिशी के पहले फैसले को एलजी ने पलटकर रख दिया है। ये बड़ी खबर है कि मुख्यमंत्री के तौर पर यह आतिशी का पहला आदेश था जिसे एलजी वीके सक्सेना ने रद्द कर दिया है। हालाँकि हमने राजधानी Delhi में Arvind Kejriwal और एलजी के बीच लगातार टकराव देखा है, लेकिन वही स्थिति अब आतिशी और एलजी वीके सक्सेना के बीच नजर आ रही है। दरअसल मामला यह है कि आतिशी ने CM पद की शपथ लेने के ठीक बाद उन्नीस सौ चौरानवे बेंच के एक आईएएस अधिकारी को शीर्ष वेतनमान में मुख्यमंत्री के अतिरिक्त मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त करने का आदेश जारी किया था। एलजी की स्वीकृति के लिए ये आदेश जो था वो राजनिवास भेजा गया था, यानी एलजी हाउस भेजा गया था, लेकिन वहां से निराशा आतिशी को हाथ लगी और जाहिर तौर पर मुख्यमंत्री के तौर पर आतिशी का ये पहला हस्ताक्षरित आदेश था जिसे उन्हें कुछ ही घंटों में वापस लेना पड़ा। यानी यहां भी साफ तौर पर एलजी वीके सक्सेना और साथ ही Delhi की नई नवेली मुख्यमंत्री आतिशी के बीच में टकराव साफ तौर पर देखने को मिल रहा है, जहां पर आतिशी की मनमानी पर इस तरीके से एलजी का ये बाउंसर देखने को मिला है। अब इस आदेश को जल्द ही नए सिरे से दोबारा जारी किया जाएगा, ये जानकारी भी निकलकर सामने आई है। लेकिन एलजी ने आतिशी के इस आदेश को आखिर क्यों इस तरीके से रद्द कर दिया? जो जवाब निकलकर सामने आया है वो ये कि जब ये आदेश राजनिवास पहुंचा तो उन्हें ये बताया गया कि उनके निजी स्टाफ में सेवा देने के लिए एसीएस स्तर का कोई स्वीकृत पद ही नहीं है। CM अपने लिए सबसे ऊंचे पद पर अधिक से अधिक प्रधान सचिव स्तर के अधिकारी को ही नियुक्त कर सकता है। इस पर उन्होंने एलजी की मंजूरी के लिए राजनिवास भेजे गया अपना नोट जो है वो वापस ले लिया। तो किस तरीके से यहां पर आतिशी जो है वो मनमानी दिखा रही थी कि साफ तौर पर निकलकर सामने आया है। बताया यह भी गया कि आतिशी ने यह आदेश जारी करने से पहले उस अधिकारी से भी सलाह मशवरा नहीं किया था जिन्हें वो अपना एसीएस बनाना चाह रही थी, यानी मुख्य सचिव वो बनाना चाह रही थी।
यदि ऐसा होता तो शायद उन्हें नियमों की जानकारी मिल गई होती और बतौर CM उन्हें अपना पहला ये आदेश वापस लेने की नौबत नहीं आती। तो किस तरीके से आतिशी को जानकारी नहीं है और किस तरीके से वो अधिकारी से सलाह मशवरा नहीं कर रही है और इस तरीके से वो जो है अपना आदेश जारी कर रही है, वो दरअसल ये मुख्य सचिव बनाना चाहती थी एक आईएएस रैंक के अधिकारी को। ये कहीं ना कहीं पूरा मामला था
आरएसएस राष्ट्रवादी है, इसके लिए केजरीवाल जैसे देशद्रोहियों की कोई गारंटी की या उनके बयान की जरूरत नहीं है। आरएसएस इस बात का अपना आप में प्रमाणिक सबूत है। केजरीवाल साहब, मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, आप पांच सवाल आपसे पूछना चाहते हैं तो आपने कहा था अन्ना हजारे से, मेरा पहला सवाल है कि मैं राजनीति में नहीं आऊंगा, आप राजनीति में आए। आपने कहा दूसरा सवाल है कि सभी नेता भ्रष्ट हैं, सोनिया, राहुल, सिब्बल, सब नेता भ्रष्ट हैं, लालू, मुलायम, मायावती, सब भ्रष्ट बताए थे। उनसे गठबंधन आपने किया और कहा मेरे दो बच्चों की कसम मैं राजनीति में कभी Congress से गठबंधन नहीं करूंगा। आपने उसका गठबंधन किया, क्या मजबूरी थी? इस सवाल का जवाब दो। मेरा तीसरा सवाल ये है, आप ये कहते हैं वो सत्ता और गद्दी से, कुर्सी से मोहब्बत नहीं करते, सत्ता के लालची नहीं है। सत्ता के लालची नहीं है तो अन्ना को धोखा दिया, किरण बेदी को क्यों भगाया, प्रशांत भूषण को क्यों भगाया, शाजिया इल्मी को क्यों भगाया, ये ये जितने भी इनके साथ में ऐसे समझदार पढ़े लिखे लोग थे, कुमार विश्वास को क्यों भगाया, उनके साथ क्यों नहीं आपने समाज सेवा का काम किया अन्ना आंदोलन में थे तो। आपने कहा मैं जन लोकपाल लेकर आऊंगा। चौथा सवाल मेरा ये, आपका जन लोकपाल कहाँ चला गया? आपने कहा था मैं तीन कमरे के मकान में मुख्यमंत्री रहता, शीला क्यों बड़ी कोठी में रहती है? तो आप पिछले दो साल से अपनी बीवी को लेकर, फैमिली को लेकर चौवन करोड़ के शीश महल में क्यों रह रहे हैं? आपने कहा था बड़ी गाड़ी नहीं लूंगा, मैं तो वैगन are में चलूंगा, आप दो दो करोड़ की गाड़ी में क्यों चल रहे हैं? सवाल बहुत हैं, वो तो पांच ही सवाल पूछे, पंद्रह सवाल केजरीवाल के पास जवाब नहीं है। ये केजरीवाल साहब ने नियम बनाया था कि ये जो सीबीआई है, ये ईडी है, ये शीला दीक्षित को गिरफ्तार क्यों नहीं कर रही है, तोता है, ये अपनी कार्रवाई की। केजरीवाल ने बोला था उस टाइम की शीला को गिरफ्तार करो, लालू को गिरफ्तार करो, उस टाइम ये तोता बताता सीबीआई को, ईडी को। आज वो सीबीआई ईडी ईमानदारी से अपना काम कर रही है, तो आप उस नियम का पालन क्यों नहीं कर रहे? आप क्यों अपना लोगों को, आप किसने कहा आपको कि शराब माफियाओं का पांच परसेंट से बारह परसेंट कमीशन कर दो? आपने सौ करोड़ रुपया उनसे जो रिश्वत ली गोवा चुनाव में लगाया, आप उसका जवाब दो क्यों किए? तो इसलिए नियम का पालन आप खुद नहीं करते केजरीवाल साहब।
जिसको लेकर अब इस तरीके से आतिशी और एलजी के बीच में ये टकराव देखने को मिला है। हालांकि ये आदेश फिर से जारी होगा, ये जानकारी दी गई है, लेकिन वहीं पर जहां एक तरफ आतिशी जो है वो मुख्यमंत्री का पद संभालते ही कई मामलों में बुरी तरीके से फंस चुकी हैं, चाहे वो अपना पहला आदेश वापस लेने की बात हो, फिर चाहे वो मुख्यमंत्री की कुर्सी पर ना बैठकर उसके बाजू में एक और कुर्सी लगाकर उस पर बैठने की बात हो, फिर चाहे वो अरविंद Kejriwal की भगवान राम से तुलना करने की बात हो, लेकिन वहीं पर दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal, जिन्होंने दरअसल कई शर्तों के साथ जिन्हें जमानत मिली सुप्रीम कोर्ट से, हमने आपको ये जानकारी दी थी कि किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के जो शर्त हैं उसकी धज्जियाँ अरविंद Kejriwal उड़ा रहे हैं। और एक बार फिर से जब वो हरियाणा पहुंचे तो हरियाणा में उन्होंने जो चुनावी भाषण दिया उसमें एक बार फिर से वो खुद को कहीं ना कहीं पाक साफ दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। अरविंद Kejriwal का जो बयान है उसमें उन्होंने कहा है कि मेरे कट्टर दुश्मन भी ये कहते हैं कि Kejriwal भ्रष्टाचारी नहीं हो सकता है, किसी ने मुझसे इस्तीफा मांगा नहीं था, मैंने खुद इस्तीफा दिया। अरविंद Kejriwal तो यहां तक कह रहे हैं कि एक चपरासी भी कभी इस्तीफा ऐसे नहीं देगा और मुझसे इस्तीफा नहीं मांगा गया, मैंने खुद इस्तीफा दिया। दिल्ली वालों से कहा कि अगर फिर से चुनोगे तो CM बनूंगा, एक मौका दे दो, हरियाणा की भी सेवा करके दिखाएंगे। ये बात अब अरविंद Kejriwal कर रहे हैं, लेकिन कुल मिलाकर जिस तरीके से लगातार अरविंद Kejriwal सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस की धज्जियां उड़ा रही हैं, जिस तरीके से वो सुप्रीम कोर्ट के आदेशों की अवहेलना कर रहे हैं, सवाल हमने इससे पहले भी पूछा था कि क्या सुप्रीम कोर्ट अरविंद Kejriwal पर एक्शन लेगा, लेकिन वहीं आतिशी भी उन्हें ज्ञान नहीं है कि आखिर किस तरीके से एलजी को फाइल भेजनी है और क्या-क्या उन्हें फैसले लेने हैं। बावजूद इसके इस तरीके का आनन फानन में एक आदेश वो जारी करती हैं, एलजी उनकी फाइल वापस लौटा देते हैं और इस तरीके से लगातार दिल्ली में एलजी और मुख्यमंत्री आतिशी के बीच अब ये टकराव की शुरुआत हो गई है। ये कहां जाकर थमेगी, हालांकि ये देखना होगा। कुछ ही महीनों के बाद दिल्ली में विधानसभा का चुनाव होना है और आतिशी ने खुद कहा है कि चार महीने के लिए वो इस कुर्सी पर बैठ रही हैं, तो इस तरीके से कहीं ना कहीं आतिशी तमाम बातें कर रही हैं। लेकिन ये बहुत बड़ा झटका आतिशी के लिए माना जा रहा है कि उनके तरफ से पहले उनकी साइन की हुई फाइल जो है वो एलजी के पास भेजी गई, जिसमें वो चाहती थी कि उन्नीस सौ चौरासी बैच के जो आईएएस अधिकारी हैं दरअसल वो उनके मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किए जाएं। लेकिन एलजी ने उन्हें जो जवाब दिया उसमें साफ तौर पर जो है ये आदेश जब एलजी निवास पहुंचा तो उन्हें बताया गया कि उनके निजी स्टाफ में सेवा देने के लिए जो है मुख्य सचिव स्तर का कोई स्वीकृत पद ही नहीं है, यानी ये पद ही नहीं है, आप ये जानते नहीं हैं। ये बड़ी आश्चर्य की बात है मुख्यमंत्री होते हुए। ये कहीं ना कहीं चीजें हैं जो आतिशी को एक तरीके से बेनकाब करती हैं कि किस तरीके का मुख्यमंत्री जो है दिल्ली में चुना गया है। तो ये कहीं ना कहीं चीजें हैं जिसको लेकर अब राजधानी दिल्ली में BJP और aam aadmi party आमने सामने है और इसको लेकर एलजी की तरफ से यही जवाब दिया गया है। लेकिन फिलहाल जो है दिल्ली में लगातार सियासत गरमाई हुई है, चुनाव करीब है, ऐसे में मुख्यमंत्री का चेहरा बदल गया है।
और किस तरीके का टकराव Delhi में देखने को मिलेगा, BJP किस तरीके से aam aadmi party का मुकाबला करेगी या aam aadmi party किस तरीके से BJP को जवाब देगी, ये कहीं ना कहीं देखने वाली बात होगी। लेकिन फिलहाल भ्रष्टाचार के केस में जमानत पर छूटे Arvind Kejriwal लगातार फंस रहे हैं। अब अपनी बेगुनाही का सबूत बांटते हुए Arvind Kejriwal घूम रहे हैं। सवाल ये है कि क्या Delhi और हरियाणा की जनता Arvind Kejriwal पर भरोसा करेगी, और इसका जवाब जाहिर तौर पर आने वाले वक्त में मिलेगा। लेकिन BJP लगातार Arvind Kejriwal और आतिशी पर हमलावर नजर आ रही हैं। फिलहाल आपकी इस खबर को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें।